Hello friends, welcome back to my channel Lata Ki library. आज मैं आपके साथ बहुत ही खूबसूरत पैटर्न शेयर करने जा रही हूँ। इस पैटर्न को आप ऑल प्रोजेक्ट में अप्लाई कर सकते हैं। Gents half sweater, full sweater, jacket, ladies sweater, cardigan, koti, बच्चों के ऑल प्रोजेक्ट, गर्ल्स sweater, kurti आदि में बनके बहुत ही खूबसूरत हमारा ये पैटर्न आ जाता है और रॉन्ग साइड से हमारा ये पैटर्न बनना स्टार्ट होता है। इस पैटर्न को बनाने के लिए हमने सबसे पहले अपने प्रोजेक्ट के हिसाब से फंदे डालने हैं, फिर कोई सा भी बॉर्डर पैटर्न बना के कंप्लीट कर लेंगे। बॉर्डर पैटर्न कंप्लीट होने के बाद फ्रंट साइड से हमने फर्स्ट बेस रो बना के कंप्लीट करनी है। फर्स्ट बेस रो कंप्लीट होने के बाद रॉन्ग साइड से हमारा ये पैटर्न बनना स्टार्ट होगा। अब हम अपना पैटर्न बनाना स्टार्ट करते हैं। तो देखिए बॉर्डर कंप्लीट होने के बाद फ्रंट साइड से first base row, first base row में देखिए पहला फंदा उतार लेंगे। ये पहला फंदा उतार लेना है और फ्रंट साइड से हमने फर्स्ट रो को सीधा बुनते हुए कंप्लीट करना है। अब देखिए रॉन्ग साइड से पैटर्न की फर्स्ट रो पहला फंदा उतार लेंगे। पहला फंदा उतारने के बाद देखिए तीन फंदे उल्टे बुनेंगे, एक, दो, तीन, तीन फंदे उल्टे। अब नेक्स्ट हमने तीन फंदों में पैटर्न डालना है। तो देखिए तीन फंदों को एक साथ बुनेंगे और इनसे हमें तीन फंदे बना लेने हैं। एक, फिर सिलाई में धागा लपेटेंगे दो, फिर इन तीन फंदों को एक साथ बुनेंगे तीन। तीन फंदों से हमने ये तीन फंदे बनाए, फिर इन तीन फंदों को स्लिप कर देंगे। नेक्स्ट हम तीन फंदे उल्टे बुनेंगे, एक, दो, तीन। नेक्स्ट हमने तीन फंदों में पैटर्न डालना है। तो देखिए तीन फंदों को हम एक साथ बुनेंगे और तीन फंदे बनाएंगे। एक हो गया, सिलाई में धागा लपेटा दो, फिर बुन के तीन, फिर नेक्स्ट हम तीन फंदे उल्टे बुनेंगे। तो देखिए ये रॉन्ग साइड से हमारी पैटर्न की फर्स्ट रो कंप्लीट हो गई। अब देखिए फ्रंट साइड से पैटर्न की सेकंड रो, पहला फंदा उतारेंगे और फ्रंट साइड से हमने सेकंड रो को सीधा बुनते हुए कंप्लीट करना है।
ये देखिए फ्रंट साइड से हमारी पैटर्न की सेकंड रो कंप्लीट हो गई। अब देखिए रॉन्ग साइड से पैटर्न की थर्ड रो, पहला फंदा उतारेंगे और नेक्स्ट हमने तीन फंदों में पैटर्न डालना है, तो तीनों फंदों को एक साथ बुनेंगे और तीन फंदे बनाएंगे। धागा अपने ही साइड रहेगा। ये देखिए एक हो गया, सिलाई में धागा लपेटेंगे दो, फिर इन तीनों फंदों को एक साथ बुनेंगे तीन। तीन फंदों से हमने ये तीन फंदे बना दिए। अब इन तीनों फंदों को एक साथ स्लिप कर देंगे। अब नेक्स्ट हमने तीन फंदे उल्टे बुनने हैं, एक, दो, तीन। अब नेक्स्ट हम तीन फंदों में पैटर्न डालेंगे। तो देखिए तीन फंदों से हमें तीन फंदे बनाने हैं। एक हो गया, सिलाई में धागा लपेटा दो और बुन के तीन। नेक्स्ट हम तीन फंदे उल्टे बुनेंगे। फिर देखिए नेक्स्ट तीन फंदों में पैटर्न आएगा। तो देखिए एक, सिलाई में धागा लपेटा दो, फिर तीनों फंदों को एक साथ बुनेंगे तीन, लास्ट का फंदा उल्टा। तो देखिए रॉन्ग साइड से हमारी पैटर्न की थर्ड रो कंप्लीट हो गई। अब देखिए फ्रंट साइड से पैटर्न की फोर्थ रो, पहला फंदा उतारेंगे और फ्रंट साइड से फोर्थ रो को सीधा बुनते हुए कंप्लीट करेंगे। ये देखिए ये फ्रंट साइड से हमारी पैटर्न की फोर्थ रो कंप्लीट हो गई। अब देखिए रॉन्ग साइड से पैटर्न की फिफ्थ रो, अब फिफ्थ रो में हमारा पैटर्न रिपीट होगा। तो देखिए यहाँ पे रिपीट रो, पहला फंदा उतारेंगे। नेक्स्ट हमने तीन फंदे उल्टे बुनने, एक, दो, तीन, तीन फंदे उल्टे बुने। अब नेक्स्ट हम तीन फंदों में पैटर्न डालेंगे। तो तीनों फंदों को एक साथ बुनेंगे और तीन फंदे बनाएंगे। एक, सिलाई में धागा लपेटा दो और फिर इन तीनों फंदों को एक साथ बुनेंगे तो तीन। फिर नेक्स्ट देखिए तीन फंदे उल्टे बुनेंगे। फिर नेक्स्ट तीन फंदों में पैटर्न आ जाएगा।
नेक्स्ट देखिए तीन फंदे उल्टे बुनेंगे, लास्ट का फंदा भी उल्टा आ जाएगा। तो देखिए रॉन्ग साइड से हमारी पैटर्न की फिफ्थ रो कंप्लीट हो गई। फिफ्थ रो में हमारा पैटर्न रिपीट हो रहा था। फिफ्थ रो को हमने पैटर्न की फर्स्ट रो की तरह बुनते हुए कंप्लीट किया। अब देखिए जो फ्रंट साइड से हमारी सिक्स रो आएगी उसको हम सेकंड रो की तरह बुनते हुए कंप्लीट करेंगे। अब हमने इन्हीं चार सिलाइयों के पैटर्न को बार बार रिपीट करते जाना है और बन के देखिए हमारा पैटर्न कुछ इस तरह से आ जाएगा। ये देखिए बहुत ही सुंदर, बहुत ही आसान पैटर्न है। आप इसे ऑल प्रोजेक्ट में अप्लाई कर सकते हैं। दोस्तों अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आया हो तो कृपया लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें और आप हमारे चैनल में नए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you.